हेलो गाइस, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत welcome है आपका अपने ही चैनल target win fantasy पर। तो इस वीडियो में आप देख रहे हैं the hundred league का जो फोर्टीन मैच खेला जाने वाला है Oval Invincible versus Southern Brave के बीच, उसके मैच पे स्टैट्स एनालिसिस। तो गाइस ये मैच काल का होने वाला सेकंड मैच होगा जो कि ओवल और साउदर्न के बीच खेला जाने वाला है। तो यहाँ पर मैच के प्रीव्यू स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि गाइस अगर आपको फाइनल टीम्स चाहिए तो आपको ऑब्वियसली हमारे telegram channel ज्वाइन करना पड़ेगा। तो आप टेलीग्राम पर जाइए, जाके target win fantasy के सर्च कीजिए और हमारे ऑफिशियल चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। साथ ही साथ अगर आपको लिंक चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हो। तो इस देर किस बात की, आप अभी के अभी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। और गाइस आप अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में वीडियो को लाइक करके वीडियो स्टार्ट कीजिए। बात करें मैच की तो कल का हो, होने वाला ये सेकंड मैच होगा। तो कल रात को साढ़े दस बजे इंडियन टाइम के अनुसार ये मैच खेला जाने वाला है। कहाँ पर मैच होगा तो the Oval London England में ये मैच होगा। वेदर बिल्कुल क्लियर रहने वाला है, यहाँ पर बारिश की कोई चांसेस अभी तक नहीं है। फर्दर कोई रिपोर्ट आए तो आपको टेलीग्राम पर इन्फॉर्म करूंगा। और पिच रिपोर्ट की बात करें देखिए यहाँ पर बैटिंग और बॉलिंग बल्ली मतलब क्या है कि एवरेज स्कोर आप देखिए एक सौ अड़तीस तक है। यहाँ पर बैटर्स को जितना ज़्यादा हेल्प मिलता है उतना ही यहाँ पर बॉलर्स को विकेट्स भी मिलता है। मतलब आप मान लीजिए कि एक सौ, एक सौ चालीस तक यहाँ पर स्कोर हो गए, लेकिन वहाँ पर विकेट्स गिर जाएंगे पाँच से लेकर छः तक आसानी के साथ। अगर सात से आठ तक भी गिरे तो वहाँ पर भी कोई बात नहीं, वो भी हो सकता है। तो गाइस यहाँ पर आप देखिए कि जो पिच है उसके जो स्क्वायर बाउंड्री है थोड़ा सा छोटा रहेगा, लेकिन जो लॉन्ग ऑन और लॉन्ग ऑफ वाली जो बाउंड्री होगा वो बहुत ही बड़ा रहने वाले है यहाँ पर ओवल ग्राउंड के ऊपर, जैसे कि हमने ऑब्जर्व करा। तो इसलिए प्लेयर्स यहाँ पर ऑफ साइड स्क्वायर साइड में टारगेट करेगा, ऑन यहाँ पर मिड ऑन मिड ऑफ के ऊपर टारगेट करेगा, लेकिन यहाँ पर लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑफ जो है यहाँ पर बाउंड्री मारना बहुत ही दिक्कत की बात होगी। तो गाइस अभी चलते हैं यहाँ पर रूल्स की तरफ। थोड़ा सा आपको यहाँ पर रिवाइज करा देता हूँ कि सौ बॉल की गेम होगी, हर दस बॉल के अंदर यहाँ पर बॉलिंग एंड चेंज होगा। एक बॉलर मैक्सिमम लगातार पाँच से लेकर दस बॉल, मतलब पाँच नहीं तो दस बॉल कर सकता है, छः नहीं, चार नहीं, तीन नहीं, सात नहीं, सिर्फ पाँच नहीं तो दस कर सकता है। और देखिए पावर प्ले रहेगा पच्चीस बॉल के, मतलब जैसे कि बीस ओवर की गेम में पहला छः ओवर पावर प्ले रहता है। पावर प्ले के अंदर क्या होता है आप सबको पता है कि सर्कल के बाहर दो प्लेयर्स रहता है, तो यहाँ पर भी होगा, लेकिन वो पच्चीस बॉल में से सौ बॉल में से पच्चीस बॉल, पहला पच्चीस बॉल यहाँ पर आ, दो प्लेयर जो है सर्कल के बाहर रहेगा पावर प्ले में। और गाइस एक प्लेयर मैक्सिमम एक आ, मैच में, एक इनिंग्स में बीस बॉल डाल सकता है। तो गाइस लास्ट पाँच मैच की बात करें दोनों टीम्स की, देखिए दोनों टीम्स ओवल और साउदर्न ब्रेव दोनों टीम्स ही यहाँ पर पाँच मैच खेले और तीन जीते। और गाइस आज के मैच prediction के बारे में बात करें, ओवल की विनिंग चांसेस फोर्टी परसेंट और यहाँ पर साउदर्न ब्रेव की विनिंग चांसेस सिक्सटी परसेंट। तो आपको बेसिकली जो है साउदर्न ब्रेव के फेवर में थोड़ा सा टीम बनाना चाहिए क्योंकि रिसेंट फॉर्म बहुत ही बढ़िया है। तो गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे दोनों टीम की प्रोबेबल प्लेइंग से, उसके साथ बैटिंग ऑर्डर क्या रहने वाला, एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर, साथ में यहाँ पर प्लेयर्स एंड पर्सन के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो ओवल की तरफ से सबसे पहले ओपनिंग करना है कि जैसन रॉय और सुनील नारायण। तो सुनील नारायण पहले नहीं आते थे, तो यहाँ पर आ, शायद और कोई आ सकते हैं, जैसे कि आप मान लीजिए, और यहाँ पर कौन से प्लेयर आ सकते हैं, Will Jacks. तो Will Jacks जो कि अभी टीम से बाहर है तो इसलिए ये नहीं खेल रहा है, तो यहाँ पर सुनील नारायण ओपनिंग पर आ रहा है। तो गाइस देखिए जैसन रॉय की बात करें, हर टाइम फ्लॉप चल रहा है, हर टाइम फ्लॉप चल रहा है। मतलब आप बात करें इंग्लैंड की तो वहाँ पर भी फ्लॉप गए इंडिया के अगेंस्ट, उसके बाद साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट वहाँ पर भी फ्लॉप गए, और फिर से यहाँ पर देखिए हंड्रेड में भी फ्लॉप चल रहा है। लेकिन ये एक ऐसे प्लेयर है जिनको आप छोड़ भी नहीं सकते, मतलब अगर थोड़ा सा चल जाए तो आपको वन साइडेडली ख़त्म करके जाएंगे, अगर नहीं चले तो आपको डुबा के जाएंगे। तो ऐसा ही कुछ होता है। तो फिर से एक बार आपके लिए बड़े चॉइस रहेगा, हमने कह दिया जीरो दस जीरो नौ, तो आप समझिए कि आपको लेना है कि नहीं लेना है। लेकिन मेरे हिसाब से अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो रॉय को कैप्टन बनाना मत भूलना इस मैच के लिए, क्योंकि देखिए लगातार तीन मैच फ्लॉप होने के बाद इस मैच में एक बड़ा चांस है कि रॉय इस मैच पर बड़े इनिंग्स खेल जाए। अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करे चाहे सेकंड बैटिंग करे, वहाँ पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर इनकी बल्ला चले तो। तो जैसन रॉय आपके लिए एक वाइटल पॉइंट हो सकते हैं इस मैच के लिए। सुनील नारायण नौ छः चार रन तीन मैच पर बनाया, लेकिन सबसे बड़े जो काम किया वो है यहाँ पर बॉल से तीन मैच पर पहले दो, उसके बाद तीन तीन, लगातार तीन मैच पर आठ विकेट निकाला। तो बहुत ही बढ़िया चॉइस आपके लिए सुनील नारायण रहने वाला है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी एक अच्छे चॉइस रहेगा, क्योंकि देखिए अभी तो ओपनिंग पर आ रहा है, अगर बैटिंग से कुछ थोड़ा सा इधर उधर लग के बीस से तीस रन बना दे, साथ में पर दो विकेट लीजिए तो आप आ, मतलब छोड़ ही दीजिए कि आपके लिए बहुत ही बढ़िया कैप्टनसी का ऑप्शन बन जाएगा। रिली रसो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा फॉर्म इनकी खराब चल रहा है, जैसे कि टी ट्वेंटी ब्लास्ट के बाद जब इन्होंने अपने नेशनल टीम पर वापसी की थी उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा फॉर्म खराब हो गया, दो मैच पर पाँच रन नौ रन, लेकिन इस मैच पर अच्छा कर सकता है। जॉर्डन कॉक्स अगर टॉप थ्री फ्लॉप हुए तभी जाकर इनकी आप पिक कर सकते हो, क्योंकि देखिए ऐसा ही चल रहा है इस टीम के फेवर में, यहाँ पर ऐसा ही चल रहा है कि टॉप ऑर्डर पूरी तरीके से फ्लॉप जा रहा है और यहाँ पर जॉर्डन कॉक्स सैम कुरन इन्होंने आके यहाँ पर रन बना रहा है। देखिए जॉर्डन कॉक्स यहाँ पर उनतालीस रन अड़तालीस रन दो मैच पर बनाया। सैम कुरन ने नंबर पाँच पर बैटिंग करे और बॉलिंग लगातार कर रहा है, तीन मैच पर एक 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 रोल तीन विकेट है और बैटिंग में देखिए आठ छब्बीस साठ, तो तीन मैच पर बढ़िया तरीके से बैटिंग भी की। हिल्टन कटर जो है दो मैच पर बयालीस रन पाँच रन, एक अच्छी खासी चॉइस आपके लिए ये भी रहेगा, लेकिन टॉप ऑर्डर को फ्लॉप होना पड़ेगा तब। टॉम कुरन सत्ताईस रन चार रन अठारह रन तीन मैच पर बनाया और तीन मैच में देखिए जीरो दो एक विकेट, मतलब टोटल तीन विकेट निकाल लिया तीन मैच में। जैक हेंस दो रन किए, उतना बड़े चॉइस आपके लिए नहीं रहने वाला है, सिर्फ बैटिंग कर रहा है बॉलिंग नहीं कर रहा है। नंबर आठ पे आके भी डैनी ब्रिक्स उनतीस रन एक रन साथ में तीन मैच पर बॉलिंग करके विकेट लेस गए। रीस टॉपले अच्छा खासा चॉइस आपके लिए रहेगा, क्योंकि देखिए डीएच में डालने का चांसेस रहता है। एक विकेट एक विकेट दो मैच पर दो विकेट निकाला। मैट मिल्स लास्ट मैच पर एक विकेट निकाला, उससे पहले विकेट लेस गए। तो यहाँ पर गाइस जो प्लेयर्स बेंच के ऊपर है उनके स्टेट्स भी यहाँ पर हमने दे के रखा है, तो आप ट्राई कर सकते हो। अगर कोई भी प्लेयर्स खेले तो उनकी स्टेट्स सब यहाँ से देख सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर बात करें ओवल्स की तरफ से कौन कौन से प्लेयर मस्ट पिक रहेगा आपके लिए। जेसन रॉय फिर से एक बार आपके लिए अच्छा पिक होगा। हमने अभी के लिए आपको कह दिया कि ग्रैंड लीग पर जरूर ट्राई कीजिए, स्मॉल लीग पर ट्राई करना वो आपके ऊपर रहेगा, लेकिन आपको देखना पड़ेगा मैच की सिचुएशन, उसके अकॉर्डिंग लेना पड़ेगा। क्योंकि देखिए जेसन रॉय एक ऐसे टाइप का बैट्समैन है, हमने आपको बार बार कह रहा हूँ कि, कि इनको छोड़ना आपके लिए बड़ी गलती हो सकते हैं। सुनील नारायण रहेगा इसी के साथ Rilee Rossouw, Jordan Cox, Sam Curran, टॉम कुरान, साथ में पर रिस टोपले। तो ये सात प्लेयर्स आपके लिए अभी के लिए बहुत ही बढ़िया चॉइस रहने वाला है। तो गाइस अब हम देख लेंगे यहाँ पर साउदर्न ब्रेव की तरफ से जेम्स विंस ओपनिंग करने वाला है क्विंटन डिकॉक के साथ। तो जेम्स विंस अच्छा खासा ठीक ठाक चल रहा है, लेकिन लास्ट मैच पर जीरो बनाकर आउट हुए, लेकिन इस मैच पर कमबैक करेगा जरूर और मिनिमम तीस प्लस रन आपको बनाकर देंगे। और देखिएगा इस यहाँ पर तीन मैच पर इकहत्तर सत्रह जीरो रन। और क्विंटन डिकॉक की बात करें, इनका भी सेम हाल हुआ है जैसन रॉय की तरह कि फॉर्म कहाँ खो गए, पंद्रह दो रन, उतना बढ़िया चॉइस आपके लिए नहीं रहने वाला है। ये हम हमने मतलब हमको कहना पड़ रहा है क्विंटन डिकॉक के लिए, जो कि एक मार्वलस बैट्समैन है टी ट्वेंटी के वर्ल्ड में, वर्ल्ड टी ट्वेंटी में। तो आप इनको ट्राई कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा रिस्की रहेगा, जहाँ पर उन उससे सेफ तो यहाँ पर एलेक्स डेविस हो गया है, छब्बीस तैंतीस छत्तीस रन तीनों मैच में बनाया, तो आपके लिए ठीक ठाक चॉइस रहने वाला है एलेक्स डेविस। मार्कस स्टोइनिस छः एक चौदह, लेकिन अभी पावर प्ले में बॉलिंग भी कर रहा है, पावर प्ले के अंदर यहाँ पर दस से लेकर पंद्रह बॉल डाल रहा है, तो आपके लिए एक बहुत ही एडवांटेज होगा यहाँ पर मार्कस स्टोइनिस की तरफ से। तीन मैच पर दो विकेट निकाला, ठीक ठाक चॉइस आपके लिए रहने वाले हैं। रॉस व्हाइटले अट्ठारह बावन रन, लास्ट मैच पर मौका मिले थे टॉप ऑर्डर फ्लॉप होने के बावजूद तो अच्छा करके गए। टिम डेविड नंबर छः की बात करें, टिम डेविड आने वाले हैं यहाँ पर ग्यारह रन तीन रन। जेम्स फुलर अच्छे खासा ऑलराउंडर है, बॉलिंग मिल रहा है रेगुलर, दस से लेकर पंद्रह बॉल तो मास भी मिलेगी इनको, लेकिन बीस बॉल भी डाल जाए तो वहाँ पर भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। जीरो रन अठारह रन तीन मैच पर देखिए जीरो एक एक तीन मैच में टोटल दो विकेट निकाला। क्रिस जॉर्डन पंद्रह रन सात रन सात में तीन मैच पर देखिए दो विकेट एक विकेट और जीरो विकेट तीन मैच पर निकाला, तो ठीक ठाक चॉइस आपके लिए इस मैच में भी रहने वाला है। रेहान अहमद उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहे। जैक लिंडर तीन मैच पर एक एक जीरो विकेट, माइकल हुगन एक विकेट और दो विकेट। तो गाइस यहाँ पर भी देखिए बेंच के ऊपर जो प्लेयर है उनके स्टेट्स यहाँ पर हमने दे के रखा है। यहाँ पर कुछ प्लेयर ऐसा है कि जो कि इंग्लैंड लायंस के ड्यूटी पर है, वहाँ पर इंग्लैंड ए के लिए खेल रहा है, तो उनको आपको यहाँ पर अवेलेबल नहीं मिलेगी। अगर कोई नया प्लेयर ऐसा खेले तो आपको वहाँ पर बता दूंगा कि उसके स्टेट्स क्या है। तो एसओबी की तरफ से बात करें, साउदर्न ब्रेव की तरफ से कौन कौन से प्लेयर मास्ट चॉइस रहेगा इस मैच के लिए, तो सबसे पहले नाम आएगा यहाँ पर देखिए James Vince, Alex Davies, Quinton de Kock, Marcus Stoinis, James Fuller, Chris Jordan, Jack Lintner. तो गाइस ये सात प्लेयर्स आपके लिए अभी के लिए बड़े चॉइस हो सकते हैं, लेकिन अगर आपको लगे कि टॉप ऑर्डर फ्लॉप होंगे तभी आप Ross Whiteley, Tim David, James Fuller इनको ट्राई कर लेना। तो गाइस अभी हम देखेंगे स्मॉल के लिए कौन कौन player best captain vice captain choice रहने वाला है। तो यहाँ पर पाँच मैच करके है, लेकिन पाँच आपके लिए उतना बढ़िया चॉइस नहीं है। पाँच में से आप यहाँ पर देखिए Sunil Narine, Sam Curran, James Vince, Marcus Stoinis. यहाँ पर आप मार्कस स्टोइनिस और एलेक्स डेविस इन दोनों में से किसी एक को कंसीडर कीजिए, क्योंकि देखिए मार्कस स्टोइनिस या तो बैटिंग में चल रहा है या तो बॉलिंग में चल रहा है। एलेक्स डेविस विकेट कीपर है, कभी भी चल सकते हैं या फिर नहीं। अगर टॉप ऑर्डर अच्छे से चल जाए तब यहाँ पर इनकी पूरी तरीके से बेकार जाएगी, तो इसलिए आपको थोड़ा सा यहाँ पर सोच समझ के स्मॉल के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना पड़ेगा। जैसे कि आप ग्रैंड लीग चॉइसेस देख सकते हैं, Tom Curran, Michael Hogan, Jordan Cox, Jason Roy, Quinton de Kock. तो ये पांच ही ग्रैंड के लिए परफेक्ट चॉइस होगा। आप इनको आपके ग्रैंड लीग की टीम पर रिस्की कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बनाइए, नहीं तो इनमें से एक से लेकर तीन तक अलग अलग टीम पर रोटेशन करके भी ग्रैंड लीग ज्वाइन कर सकते हो। तो बस फिलहाल ये रहेगा आपके लिए स्टैट्स एनालिसिस के बाद। अभी चलता है ड्रीम इलेवन की तरफ, वहाँ पर हमने फिलहाल एक स्मॉल लीग का डेमो टीम बनाकर आपको दिखाएंगे, लेकिन फाइनल टीम आपको मिलेगी हमारे telegram channel पर, जिसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी। तो आप ही जाकर हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। तो गाइस telegram channel ज्वाइन करने का और एक इंपॉर्टेंट रीजन क्या है कि जो मैचेस हम वीडियो के थ्रू कवर नहीं कर पाते हैं हम उसके टीम रेगुलरली दे देते हैं टेलीग्राम पर, तो इसलिए आप टेलीग्राम पर जाइए, जाकर अभी के अभी हमारे ऑफिशियल चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए विकेट कीपिंग ऑप्शन पर तीन प्लेयर्स आपको अवेलेबल मिलेगी। सैम बिलिंग्स नहीं है, इंग्लैंड के लिए खेल रहा है, एलेक्स डेविस, जॉर्डन कॉक्स और यहाँ पर क्विंटन डी कॉक। तो फिलहाल हम पिक करेंगे एलेक्स डेविस को और क्विंटन डी कॉक को, दोनों को हमने अभी के लिए पिक किया। तो गाइस देखते हैं अगर हम क्विंटन डी कॉक को ड्रॉप करेगा कि नहीं, वो यहाँ पर मैच के सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है। बैटिंग सेक्शन की बात करें, James Vince, Jason Roy, Rilee Rossouw, तीन चॉइस अभी के लिए रहेगा। हिल्टन कार्टर, डीसी वेडले, यहाँ पर टिम डेविड आपके लिए ग्रैंड लीग पर बड़े चॉइस हो सकता है, जैक हेंस भी। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें, Sunil Narine, Marcus Stoinis, Sam Curran, तीन चॉइस रहेगा। जेम्स फुलर और रेहान अहमद, इनको आप ग्रैंड लीग पर ट्राई कर लीजिए। तो गाइस यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन की बात करें, क्रिस जॉनर, रीस टॉपले, और फिलहाल देखिए यहाँ पर क्रिकेट का इशू थोड़ा सा आ रहा है, तो यहाँ पर हम एक काम करेंगे कि हम क्विंटन डी कॉक को ड्रॉप करके जॉर्डन कॉक्स को पिक कर लेंगे, क्योंकि कॉक्स की चांसेस आ रहा है तो अच्छे कर भी सकता है। और यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन में हमारा टीम पर रहेगा माइकल होगान। तो कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइस की बात कर लेते हैं गाइस, सुनील नारायण बिल्कुल सेफ कैप्टन, साथ में यहाँ पर सेफ वाइस कैप्टन रहने वाले सैम कुरन। आप ऑब्वियसली यहाँ पर जेम्स विन के साथ जा सकते हो, या फिर अगर आप डी कॉक को पिक करो तो उनके साथ भी जा सकते हो। सेव करके प्रीव्यू आपको दिखाता हूँ, प्रीव्यू थोड़ा सा ग्रैंड लीग के बारे में डिस्कस कर देंगे। तो गाइस आप यहाँ पर देखिए एलेक्स डेविस, जॉर्डन कॉक्स रहने वाले विकेट कीपिंग ऑप्शन पर, डी कॉक को भी आप ले सकते हो, वहाँ पर कोई दिक्कत की बात नहीं। Rilee Rossouw, James Vince, Jason Roy, ये तीन रहने वाले हैं बैटिंग सेक्शन में। और ऑलराउंडर्स की बात करें, Sunil Narine, Marcus Stoinis, Sam Curran. तो दोस्तों अगर आप चाहो कि यहाँ पर दो विकेट कीपर को हटाकर एक को ले सकते हो और एक को लेके यहाँ पर एक एक्स्ट्रा ऑलराउंडर को भी पिक कर सकते हो, तो वो आपके ऊपर रहेगा। माइकल होगान, क्रिस जॉर्डन और रीस टॉपली, ये तीन प्लेयर रहने वाले हैं बॉलिंग सेक्शन पर। और हमारे टीम का फिलहाल कैप्टन रहने वाला है सुनील नारायण और वाइस कैप्टन रहने वाला है सैम कुरन। आप ग्रैंड लीग के लिए अगर इस टीम के साथ जा रहे हो, इस कॉम्बिनेशन के साथ जा रहे हो, तो ग्रैंड लीग के लिए ऑब्वियसली ट्राई कीजिए। Rilee Rossouw, Jason Roy, Jason Roy must pick आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए बहुत ही बढ़िया चॉइस। तो गाइस देखिए यहाँ पर हमने आपको मार्क करके देता हूँ कि सौ लीग की इनकी बड़ी इनिंग्स पक्की है इस मैच के लिए। उसी के साथ देखिए Chris Jordan, Michael Hogan, Alex Davies, Jordan Cox और रीस टॉपले, तो ये छः चॉइस आपके लिए बहुत ही बड़े रहने वाले हैं इस मैच के लिए, सात चॉइसेस। राइली रोसो को भी आप कंसिडर कर लीजिए। तो गाइस फिलहाल ये रहेगा आपके लिए स्मॉल लीग का डेमो टीम। फाइनल टीम के लिए आप अभी कभी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, साथ में बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आने वाले सारे वीडियो सब तक पहले मिल जाए। और एक अच्छा सा टीम बनाइए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।